हाई गैस, ओलकम बेक टो माई चैनल, और नहीं हीर पेंटर एक्स तो आज आज की उड़ में आप लगूग को मैं इजी लेंट अप्लिकेशन के बर्में बताऊंगा कि गैस अगर कोई अल्रेड इस अप्लिकेशन से लोन लेके फाच चुगा है और लोन इप्लिकेशन के लिए आपको बहुतर कीसा हर्समेंट और ब्लागमिल किया जा रहा है और गई सगर किसके साथ ऐसा हो रहे कि इस अप्लिकेशन पे लोगिन करके आगए का पोसेस कम्प्रिन नहीं किया है फिर भी इस अप्रिकिशन की तरब से उईतर पर्मिशन लोन प्रवाट किया गया है और किसे अगर किसके साथ दैसे हो रहे कि इस अप्रिकिशन से लोन लेके लोन को रिपिमेंट कर चुगा है फिर भी दोबारा इस अप्रिकिशन के तरप से लोग निपेन के लिए बहुतर किसे harassment और blackmail किया जा रहा है जैसे कि लोग निपेन के लिए editing new picture contact list को send किया जा रहा है और लोग निपेन के लिए आपका photo के साथ bad word उसकर के आपका contact list में जितने सारे number है लोग निपेन के लिए आपका personal data gallery का मीसे उसकिया जा रहा है लोग निपेन के लिए आपको और आपका contact list को call करके abusive language उसकिया जा रहा है तो इससे बाचने का solution किया इस वीडियो के तरूँ आपड़ गोग को मैं step by step बताऊंगा और इस वीडियो के तरूँ आपड़ गोग को जो मैं solution बताऊंगा अगर आप लोग इस solution को step by step follow करेंगे तो आपका जो problem है 100% solve हो जाएगा और गैज इस वीडियो को देखने के बाद इस application को लेगे आपड़ गोग का मन में जो डार पाइद हुए बो डार पूरी तरी की से खतम हो जाएगा और साथे साथ इस application को लेगे आपड़ गोग का मन में कभी सारे सावल है कि किया गैज इस इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्क्रिब ना करके आपनों जो जरू इन तक देखेगा और साथे साथ बेल आइकन पर पेश कीजिए तक जब भी में कोई वीडियो अप्लोट करूँ सबसे पहले आपड़ गोग को नोटिफिकेशन मिलता रहत है चलिए आज की वीडियो शूरू कहते है तो गैज इजी लेंड अप्लेकेशन की रियलिटी यह कि एक सेवेंडेस बाले लोन अप्लेकेशन है और गैज इज अप्लेकेशन की इंटरेस्ट और सर्विस भी बहुत ही ज़ादा है वो इस अप्लेकेशन की तरफ से जो टेनिवार्ट रोट काया जाता है वो बहुत ही काम है इस इप सेवेंडेस के लिए और गैस सबसा कर आप लोग इस application पर loan के लिए apply करते हैं और आप लोग इस application की तरफ से loan मिल जाता है तो 7 days के अंदर आपको जो भी loan about receive होगा उससे 2 गुना पाई सा 7 days के अंदर repayment करना होगा तो गैस easy learned application के याड़ आप लोगो को कभी सारे जगा पे दिखने को मिल जाएगा और आप लोग क्या करते हैं बिन्या सोचे समझे सारे के सारे पर्मिशन को एलग कर देते हैं उससी टेम ये application क्या करते हैं मोबाल की personal data gallery content के लिए सब कुछ access कर लेता है फिर कैसे अगर आप लोग इस application पे loan ने लिए के बाल लोग को timely किसी भी करना डिपे में नहीं कर पाएंगी तो due date से पहले definitive नमर से quality समस करके बहुत तुर किसा harassment और blackmail किया जाएगा और गैस टेब के 7S बाले loan application काया काता है इस एडिटे न्यूट पिक्चर को contact list में जितने सारे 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 नमर को सेन काता है और साथे साथ ऐसे भी कहता है कि photo के साथ bad word यूज करके contact list में जितने सारे नमर है जैसे कि friends, family member, relative सब को सेन काता है और गैस टेब के 7S बाले loan application ऐसे भी कहते है कि loan IPN करने के बाद भी update नहीं काता है फिर दुबड़ा loan IPN के लिए बहुत तरह किसा harassment और blackmail काता है और गैस में आप लगों को सब सब कहते हैं कि कि इस टेब के 7S बाले loan application NBPC registered RBI registered नहीं होता है इस टेब के 7S बाले loan application ऐसे कहते हैं कि अपना एवर्ट सेक्शन में कोई NBPC registered RBI registered finance company का नाम add कर देता है तकि आप लोगों को ऐसा लगे कि इस टेब के 7S बाले loan application NBPC registered RBI registered है और आप लोग यह सब loan application पे loan के लिए apply करे और गे इस टेब के 7S बाले loan application RBI के कोई guideline फालो नहीं करता है loan के नाम लोगों से जादा interest और service भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए 10S बाले loan application NBPC लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है बहुत है harassment और blackmail और गे इस टेब कोई 7S बाले loan application आईसा भी करता है कि loan EPN के लिए due date से पहले definitive number से call और dismiss करता है और बोलता है कि एक extension amount pay कर दीजिए आपका जो tenuity है और 7S के लिए increase कर दिया जाएगा और आगे जाके आप hub amount pay करेंगी तो आपका loan close हो जाएगा फिर कि 7S के बाद आप लोगों को और call और dismiss करके loan EPN के लिए बहुत है harassment और blackmail किया जाएगा और आप लोगों को full amount pay करने के लिए का जाएगा तो कि जैसे 7S बाले loan application के तरफ से बहुत है scam किया जाता है और इस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगे कि अगर कोई already Zealand application से loan लेके फाच चुका है और loan repay के लिए आप लोगों को बहुत है harassment और blackmail किया जा रहा है तो इससे बाचने का solution किया है जैसी कि अप लोगों को बहुत है harassment और blackmail किया जा रहा है और इस अगर किसी के साथ ऐसे किया जा रहा है कि आप लोग इस application पे login करके आगे का process complete नहीं किया है फिर भी without permission आप लोगों को loan provide कोया गया है और इस अगर किसी के साथ ऐसे हो रहा है कि आप लोग इस application से loan लिया है loan को repayment कर चुका है फिर भी दोबार loan expense के लिए आप लिए आप लको हारैंड और blackmail किया जा रहा है जैसिकर loan repayment के लिए edited new picture आपका contact list को sign किया जा रहा है loan e helfen के लिए अपका photo के साथ बैड़ वाड यूज़ करके आपका contact list को sign किया जा रहा है और लो निपेन के लिए आपका personal data gallery का में इस उसके आ जा रहा है लो निपेन के लिए आपको और आपका context को call करके abusive language उसके आ जा रहा है तो गई इस स्तिती में आप लोगो को कहा करना चाहिए अगर यह application अभी भी आपका mobile पर है तो इस application के data clear करके इस application को uninstall कर दीजिए फिर इस application के खिलाब जाके एक cybercrime complaint कीजिए और साथ साथ cybercrime जो help line number है help line number पे भी call करके पूरा details में बताए कि इस application के तरब से loan repayn के लिए आप लोगो को घिसतर किसा harassment और blackmail किया जा रहा है और कभी सेरे जगह पे अभी cybercrime थाना भी खोल चुका है अगर आपका district पे cybercrime थाना है तो cybercrime थाना पे भी जाके complaint ज़रू कीजिए और कैसे अभी आप लोगों का मन में इस application को लेके सबसे बरी जो डार है इस application के तरफ से अब लोगों को धमकि दिया जाए रहे कि आ अगर लोण को रिपयो में नहीं करींगी तो आपका Von कॉन्टेक लिश्ट को कॉल किया जाएगा अगर लोन को रिप्यमिन नहीं करिंगी तो आपको दोबरा हेस्मेंड और ब्लाग मिल कीया जा सकता है और केजगे इजी लिन्ड अप्लिकिशन देन इसक्तियत के लोन आप्लिकिशन है आपके खिलिप कोई पुलिश कहरेंगा, नहीं आपके खिलिप कोई लीगाल अletion ले पाएगा सीब ख करके हर्समेंड और ब्लग मिल के आलब है कुछ नहीं कर पाएगा तो गहीं इस लिए अगर इस एप्रिक्रिचन की तरब से आप लोगो कैसे धंकी दिया जा रही कि अब अकर लोन को रिपे में नहीं करेंगी तो आपका contact लिस्ट को call किया जाएगा और अपका contact लिस्ट पे अपका edit and new picture से इन किया जाएगा तो अगर इस तीती में आप लोगों को कहाँ ने चाहिए आप जो भी social media account यूज़ करते हैं जैसे कि facebook whatsapp अगर facebook यूज़ करते हैं तो facebook पे story डाल दीजिए अब अगर whatsapp यूज़ करते हैं तो whatsapp पे एक status डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे सा loan के नाम scam हो चुका है मैं एक फट जी और Chinese loan application से loan लेके फट चुका हूँ अगर loan dpn के related मेरे नम पे किसी भी तरकी call और smith आए और मेरा कोई bad picture send किया जाए तो आप लोग ignore करे और किसे अभी आप लोगों को मैं बता हूँए कि जगर इस application के तरफ से loan पेन के लिए आप लोगों को call और smith करके बहुतर किसा harassment और blackmail किया जा रहे इस application की call से बाचने का solution क्या है तो किसे आप लोग अपना sim card और whatsapp account को on कीजिएगा तो आप लोग खुद दिखेंगे कि इस application की तरफ से call आना बंद हो गया है और किसे सदे साथ आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि true color applications को राउड करके unknown call और phone number को ब्लॉक कर दीजिए तो इससे क्या होगा unknown number और phone number से जो भी call आएगा वो अटोमेटिकली काट जाएगा तो अगर लोग इस application की तरफ से लोनी पेन के लिए आप लोग को बहुतर किसा harassment और blackmail किया जा रहा है तो लोनी application की harassment और blackmail से बचने का जो मैं solution बताया अगर अब लोग इस solution को इस्टे बाइस्टे फॉलो करेंगे तो आपका जो problem है 100% solve हो जाएगा फिर भी गैस अगर आप लोग का problem solve नहीं होता है तो इस वीडियो के description पे मेरा WhatsApp नमबर दिखने को मिल जाएगा अब लोग WhatsApp के थुरू मेरे साथ contact कर सकते है अब लोग इस वीडियो के लाश्ट में ऐए कहूंगे कि इस इजी लेंड अप्लिकिशन से सब्दान रहे और आप लोग इस अप्लिकिशन पर लोग इस अप्लिकिशन के बार में प्लेच्टो में ओन स्ट्राइटिंग पर जितने सारे रिभ्यू दिए गया ये रिभ्यू किया जाता है नीचे और एक रिभ्यू देख सकते हैं इन्होंने रिभ्यू पर ये कहा है कि इस अप्लिकिशन के तरफ से लोग इपेंड के लिए बाई वाटसब एडिटेड न्यूट पिक्चर सेंग किया जाता है कि आब अगर लोग को डिपेंड नहीं करेंगे तो आपक कांटेक लिश्ट में जितने सारे नमर्वर सेंगे जाएगा तो इस देख सकते हैं इन्होंने भी रिभ्यू पर ये कहा है कि इस अप्लिकिशन के तरफ से लोग इपेंड के लिए ऐसे धमके दिया जाता है या अगर अगर लोग को डिपेंड के नहीं कि नहीं कि ए रही एडिटेट डाटी पिक्चर कॉंटेकलिश में जितने सारी नंबर है सारी के सारी नंबर को सेंग करता है तो गैज इजी लेंड एप्लिकेशन के खिराफ आप लोगो को प्लेश्टों में ओने स्ट्राइटिंग पर ऐसे खफी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जा करें यूट्यूब पर आप्लेश्टों में जाकर वन इस्टार रेटिंग रिव्यू चिक आउट किजिए और सब्सक्राइब करें अगर कोई बिल्कुल मत किजिए अगर कोई वाटसब पे मैसस्स करके कहते हैं कि इस विपे यड़ों के रिपीमें करेंगे तो आप लोउन रिपीमें किया है वो आपडेट नहीं किया जाएगा फिर दो बारा लोट सब्सक्राइब को में बता हूँगा प्रोब्लेम नहीं होगा तो गैसे आप लोगों के साथ मुणका थो रहा है निक्स वीडियो में तब तक के लिए जाई हिंद बंदमातरा